यह पहला ऐसा ट्रेक्टर है जो चोटे ट्रेक्टर का भी काम करता है और बड़े का भी यह ट्रेक्टर कौन से किसान भाईयों को लेना चाहिए और इसमें क्या-क्या खासियत हैं इन सब की जान करी लेंगे आज के इस वीडियो में किसान भाईयों महिंदरा कंपनी ने कुछ समय पहले ही मिनी ट्रेक्टर स्रेणी में अपनी नई सीरीज ओजा लॉंच की थी जो की बहुत ज़्यादा एडवांस है और इस श्रेणी में भारत में तो आपको ऐसे ट्रेक्टर नहीं मिलेंगे इससे एक कदम और आगे बढ़ते हुए महिंदरा ने अपनी एक्सपी प्लस सीरीज के ट्रेक्टर दो सो पैंसट डियाई को और्चेड मॉडल के साथ लॉंच किया है यह ट्रेक्टर कम जमीन वाले किसान भाईयों के लिए और बागवानी खेती करने वाले किसान भाईयों के करता है इस ट्रेक्टर के साथ आप कल्टिविटर, रूटावेटर और ट्रोली के सभी काम बड़ी आसानी से कर सकते हैं 1200 किलोग्राम की लिफ्टिंग शमता वाली ADDC हाइड्रोलिक दी गई है जो आपके काम को ज़्यादा अच्छे तरीके से करती है किसान भाईयों और चर्ट ट्रेक्टर से इंटर कल्टिविशन का काम भी काफी ज़्यादा होता है क्योंकि इनको ऐसे ही कामों के लिए बनाया जाता है और इंटर कल्टिविशन के काम में टर्निंग रेडियस काफी महतुपूर्ण होता है तो ये ट्रेक्टर इसका में भी बहुती बेतर परणाम देने वाला है क्योंकि इसका टर्निंग रेडियस है 2.7 मीटर का जिससे आप छोटी जगे पर भी आसानी से ट्रेक्टर को घुमा सकते है इसका अगला एक्सल घुमावदार होता है जो कि धनुस के आकारवला होता है जिससे ये कम जगे में घुम जाता है इसके अगले टायरों के आउटर चोड़ाई 54 इंच की है जिससे गन्ने की खेती या अंगूर वे अनार की खेती में भी ये ट्रेक्टर बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है पिछले टायर 11-24 के साइज वले दिये गए हैं जो कि इसको बढ़िया इस्थिरता प्रदान करते हैं इसका डीजल टैंक 49 लीटर का होता है जो कि इसकी श्रेणी के ट्रेक्टरों में देखने को नहीं मिलता बड़ा डीजल टैंक होने से लंबे समय तक आसानी से काम किया जा सकता है स्टेरिंग भी इसमें पावर स्टेरिंग मिलती है जिससे आप बिना थके लंबे समय तक काम कर सकें किसान भाईयों अगर हम बात करें कि ये ट्रेक्टर किन किसान भाईयों को लेना चाहिए तो इसे special तो बागवनी खेती के लिए बनाय गया है इसकी उंचाई, चोडाई, ground clearance सभी इस काम के हिसाब से ही बनाय गये है साथ इसका silencer भी adjustable दिया हुआ है इसको आप खेती वे बागवनी के काम के हिसाब से अलग-अलग तरह से adjust कर सकते हैं इसकी mileage भी बहुत अच्छी है जिससे ये कम खर्च में ज्यादा काम करता है ट्रेक्टर छोटा है तो आपका ये भी सवाल हो सकता है कि उंचे निचे रास्तों पर ये ट्रेक्टर कैसा काम करता है तो इसका जवाब है कि इस ट्रेक्टर में आपको मिलता है 300 mm का ground clearance जो इसे मुश्किल रास्तों पर भी आसनी से चलने में सक्षम बनाता है बागी इसके look वे डिजाइन की बात करें तो महिंद्रा की XP प्लस स्रीज वाला simple वे attractive डिजाइन बनाया गया है इस ट्रेक्टर में आपको differential lock भी मिलता है येर स्पीड इसमें 8 forward और 2 reverse दिये गए है किसान भाईो महिंद्रा का ये attractor हमारे इसाब से तो बहुत अच्छा attractor है अगर आपको भी attractor अच्छा लगा हो तो वीडियो को like वे शेयर जरूर करें और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए ट्रेक्टर जंक्षन चैनल को subscribe भी जरूर कर लें ट्रेक्टर जंक्षन के साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद